हेलो बच्चों, आज हम लोग मराठी सुलभ भारती इयत्ता पाचवी का लेसन नंबर बाईस vaachuyalihuya इसके Question and Answer सॉल्व करेंगे। vaachuyalihuya, वाचूया यानी रीड करना है, लिहुया यानी लिखना है। तो इसमें बॉक्स बना हुआ है, बॉक्स में पिक्चर दिया हुआ है और पिक्चर्स के कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं। उन पॉइंट्स को यूज़ कर कर हमको सेंटेंस बनाना है। तो पहला पिक्चर में गुलाब का फूल दिया हुआ है और पॉइंट्स क्या लिखे हुए हैं? फूल, रंग, वास, राजा, उपयोग, व्यवसाय। तो इन पॉइंट्स को यूज़ करके हमको सेंटेंसेस बनाना है। तो दो सेंटेंस इन्होंने बनाए हैं। गुलाबाला फुलांचा राजा म्हणतात। तो इसमें फुलांचा राजा यानी फूल और राजा, ये दो पॉइंट तो यूज़ हो गए। गुलाब अनेक रंगांचे असतात। तो इसमें गुलाब अलग-अलग कलर के रहते हैं, तो रंग वाला पॉइंट भी यूज़ हो गया। तो अभी क्या बचे पॉइंट्स? वास यानी खुशबू, उपयोग उसका क्या उपयोग है, उसका क्या यूज़ है, और व्यवसाय यानी उसका क्या बिजनेस कर सकते हैं। तो ये तीन पॉइंट्स के ऊपर हमको सेंटेंस बनाना है। तो वास के ऊपर हम क्या बना सकते हैं? गुलाबाचा वास वातावरण सुगंधित करतो। गुलाब की खुशबू से पूरा माहौल खुशबूदार हो जाता है। गुलाब अनेक रंगाचे असतात। ये रंग के ऊपर एक और सेंटेंस हम बना सकते हैं। गुलाब बहुत सारे कलर्स के होते हैं। फिर आगे उसके उपयोग के ऊपर, गुलकंद व गुलाब पानीचा औषधी उपयोग होतो। तो गुलाब से गुलकंद बनता है और गुलाब पानी बनता है जो जिसका मेडिसिनल यूज़ है। और व्यवसाय के ऊपर, गुलाबाचे बाग लावणे हा एक चांगला व्यवसाय आहे। गुलाब का बाग लगाना ये एक बहुत अच्छा बिजनेस है। तो ये पॉइंट्स पे हम गुलाब के ऊपर लिख सकते हैं। अभी नेक्स्ट पिक्चर में क्या दिया है? मोर का पिक्चर दिया हुआ है और पॉइंट्स क्या दिया हुआ है? पक्षी, रंग, आवाज़, पिसे, नाच, अन्न। तो इन पॉइंट्स को यूज़ करके हमको सेंटेंसेस बनाने हैं। तो नीचे इन्होंने दो सेंटेंस लिखे हैं। मला मोर खूप आवडतो, मुझे मोर बहुत अच्छा लगता है। तो खूप सुंदर दिसतो, वो बहुत ही ब्यूटीफुल दिखता है। त्याचा रंगबिरंगी पिसारा पाहत राहावेसे वाटते। उसका जो कलरफुल फेदर्स है उसको देखते रहने जैसा लगता है। तो इसमें रंगी बिरंगी में रंग और पिसारा, ये पिसे, रंग और पिसे, ये दो पॉइंट्स यूज़ हो गया। तो अभी बाकी पॉइंट्स यूज़ करके हम सेंटेंसेस बनाते हैं। तो पहला है पक्षी। तो क्या लिख सकते हैं हम लोग? मोर भारताचा राष्ट्रीय पक्षी आहे। मोर भारत का नेशनल बर्ड है।
फिर उसके आवाज़ के ऊपर हम लोग क्या लिख सकते हैं? मोराच्या आवाजाला केकारव म्हणतात। तो मोर की आवाज़ को क्या कहते हैं मराठी में? केकारव। उसके बाद नाच, तो पाऊस आल्यावर मोर थुई थुई नाचतो। बारिश आने पर मोर थुई थुई करके नाचता है। और लास्ट में अन्न, वो क्या खाता है? मोर धान्य व कीटक खातो। तो मोर धान भी खाता है और छोटे छोटे कीड़े भी खाता है। तो ये पॉइंट से हमने मोर के ऊपर सेंटेंसेस लिख दिए। अब थर्ड में पिक्चर, सिर्फ पिक्चर दिया हुआ है, कुछ पॉइंट्स भी नहीं दिए हुए हैं और कुछ लिखा हुआ भी नहीं है। तो हमको ही कुछ पॉइंट्स पहले लिखने हैं, फिर उन पॉइंट्स के ऊपर सेंटेंसेस लिखने हैं। तो पिक्चर में तो आपको दिख ही गया होगा, ये दिवाली का पिक्चर है। तो दिवाली सण के ऊपर हम क्या पॉइंट्स लिख सकते हैं जिसके ऊपर हमको सेंटेंस बनाना है? तो सण, रंगोली, कंदील, फटाके, फराळ, ये पॉइंट्स हम लिख सकते हैं। इसके ऊपर हम सेंटेंस इजीली बना सकते हैं। तो सण के ऊपर दिवाळी सर्वात मोठा सण आहे। दिवाली सबसे बड़ा फेस्टिवल है। रंगोली, दिवाळीत घरांसमोर रंगोली काढतात। दिवाली में सब अपने घर के बाहर रंगोली बनाते हैं। कंदील, घराबाहेर सुंदर कंदील लावतात। घरों के बाहर सुंदर ब्यूटीफुल कंदील लगाते हैं। फटाके, आम्ही खूप फटाके फोडतो। हम लोग बहुत फटाके फोड़ते हैं दिवाली में। फराळ, वेगवेगळी फराळे खातात व सर्वांना वाटतात। तो अलग अलग फराळ बनाते हैं दिवाली में, करंजी, चकली, और वो खाते भी है, दूसरों को बांटते भी है। तो इस तरीके से पॉइंट्स बनाकर उन पॉइंट्स पर हम सेंटेंसेस लिख सकते हैं। अब ये लास्ट पिक्चर एक बाग का है, गार्डन का है। तो इसमें क्या-क्या दिख रहा है? फ्लावर्स दिख रहे हैं और बच्चों के खेलने के झूले दिख रहे हैं, बेंच दिख रहा है। तो इसके ऊपर हम क्या पॉइंट्स लिख सकते हैं? बाग, फुले, स्वच्छ हवा, खेळणे, बाक। तो इन पॉइंट्स को यूज़ करके अब हम सेंटेंसेस बनाते हैं। तो बाग, मला बागेत फिरायला आवडतो। मुझे गार्डन में घूमना अच्छा लगता है। फुले, तिथे खूप सुंदर फुले असतात। वहाँ बहुत ही ब्यूटीफुल फ्लावर्स होते हैं। स्वच्छ हवा, बागेत स्वच्छ हवा भेटते। बाग में बहुत ही क्लीन हवा, क्लीन एयर हमको मिलती है। खेळणे, अब बच्चे लोग के जो खेल लगे हुए उस पर क्या सेंटेंस बना सकते हैं? मुलांसाठी झोपाळे व घसरगुंडी असतात। बच्चों के खेलने के लिए स्विंग और स्लाइड वहाँ रहती है ज़्यादा करके गार्डन्स में। और लास्ट में बाक, बाक यानी बेंचेस बैठने के। तो विश्रांती घ्यायला बाके ठेवलेली असतात। तो आराम करने के लिए वहाँ बेंचेस भी लगी हुई रहती है ताकि लोग वहाँ बैठ सके। तो इस तरीके से इन पॉइंट्स को यूज़ करके हम ये छोटे-छोटे सेंटेंस बना सकते हैं। तो ये सेंटेंसेस को अच्छे से अपने बुक्स में लिख लो बच्चों। यहाँ ये Question Answers ख़त्म हो गए। नेक्स्ट वीडियो तक बाय बाय।